नमस्कार। जानेंगे कि इस कारोबारी सप्ताह नॉन agri कमोडिटीज़ यानी gold और silver, basemetals और एनर्जी कॉम्प्लेक्स में क्या रुख देखने मिल सकता है। शुरुआत gold और silver से करते हैं। हमने देखा है कि पिछला हफ्ता काफ़ी उठापटक भरा रहा है gold के लिए, जहां पर जो शुरुआत हुई थी वो नरमी के साथ हुई थी gold प्राइसेस में और करीबन 47,500 तक के लेवल भी देखे। वहीं हफ्ते के एंड में 48,000 के करीब की क्लोजिंग आते हुए देखी है एमसीएक्स पर। स्पॉट gold ने भी 1780 डॉलर का जो एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं वो काफ़ी अच्छे से लेकर 1805 डॉलर के ऊपर की क्लोजिंग दिखाई है। तो एक चौपी सेशन देखने मिला पिछले हफ्ते और आने वाले हफ्ते में भी ऐसा लगता है कि अप एंड डाउन मूवमेंट हमें देखने मिलेगी। हालांकि ये ज़रूर है कि 1780 डॉलर के करीब जो एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है फ़िलहाल वो मार्केट होल्ड करता हुआ दिख रहा है। तो शॉर्ट टर्म बेसिस ऐसा लगता है कि शुरुआती दौर में सत्रह सौ पचानवे या 1790 डॉलर तक की एक डिप देखने मिल सकती है, यानी डोमेस्टिक बाज़ार में हमें 47,700 से 650 तक के रेंजेस देखने मिलेंगे। लेकिन उसके बाद में एक ऊपरी स्तरों का रेजिस्टेंस जो है वो टेस्ट हो सकता है 1825 डॉलर के करीब स्पॉट gold में और करीबन 48,300 एमसीएक्स पर। तो बाय ऑन डिप किया जा सकता है विद लिमिटेड अपसाइड। फंडामेंटली काफ़ी मिक्स पिक्चर है, जहां पर एक तरफ फेड यानी फेडरल रिजर्व यूएस की सेंट्रल बैंक काफ़ी अग्रेसिव हो गई है इंटरेस्ट रेट हाइक को लेकर, वहीं पर इन्फ्लेशन काफ़ी मेजर देशों में काफ़ी ऊपरी स्तरों पे है, इनफैक्ट 40 साल की ऊंचाइयों पे चल रही है। इस हफ्ते हमने देखा कि बैंक ऑफ इंग्लैंड और यूरोपियन सेंट्रल बैंक जो यूरोप की और यूके की जो एक सेंट्रल बैंक्स हैं उन्होंने भी एक अग्रेसिव स्टांस अडॉप्ट करते हुए इंटरेस्ट रेट हाइक की है या हाइक करने की बात की है। तो काफ़ी एक मिक्स पिक्चर डेवलप हो रही है, जिस वजह से gold में उठापटक नेक्स्ट एक या दो महीनों तक जारी रहने की उम्मीद है। पॉसिबली तब तक जब तक जो अमेरिकी सेंट्रल बैंक है मार्च में इंटरेस्ट रेट हाइक करना चालू नहीं करती। तो एक बड़ा सा दायरा बने रहने की उम्मीद है, लेकिन इस दायरे के निचले स्तरों पे gold बाइंग किया जा सकता है और ऊपरी स्तरों पे प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं और ये एक जो स्ट्रैटेजी है ये फ़ायदे का सौदा बन सकती है।
वहीं चांदी में भी हमने काफ़ी बड़ी रेंजेस देखी है। पिछले एक महीनों में हमने साढ़े पैंसठ हज़ार तक जाते हुए देखा था चौबीस डॉलर के करीब, और वहीं पर आज हम बाईस डॉलर के करीब स्पॉट में ट्रेड कर रहे हैं। या फिर डोमेस्टिक बाज़ार में भी देखें एम पर तो हमने साठ हज़ार के करीब के लोज़ बनते हुए देखे और वहाँ से दोबारा एक बाइंग एमर्ज होते हुए दिखी है। शॉर्ट टर्म बेसिस साठ हज़ार का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं और लगभग पिछले छः महीनों में दो या तीन बार ये सपोर्ट लिया जा चुका है, वहाँ से अच्छी खासी मूव्स हमें आते हुए देखी भी हैं। तो एटलीस्ट इस हफ्ते के पर्सपेक्टिव से जब तक साठ हज़ार होल्ड कर रहा है तब तक बाय ऑन डिप किया जा सकता है। हालाँकि ये ज़रूर कहूँगा कि बासठ हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार सात सौ की रेंज में जब आपको मुनाफा मिले तो प्रॉफिट बुक करना लाजमी होगा, क्योंकि ओवरऑल बेसिस पे सिक्सटी थ्री थाउजेंड एक शॉर्ट टर्म रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा, जिसके ऊपर हो सकता है कि दाम निकलने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। वहीं रुक करते हैं basemetals का, तो यहाँ पर भी हमने काफ़ी वॉलेटाइल ट्रेड आते हुए देखा है। फ़िलहाल चीन में एक हफ्ते की छुट्टी थी लूनार न्यू ईयर के वजह से, जिस वजह से वॉल्यूम basemetals में जो हैं वो नॉर्मल से कम देखने मिले हैं, खास करके अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में। कॉपर से अगर शुरू करें तो कॉपर में हमने देखा कि हफ्ते की शुरुआत नरमी के साथ हुई थी, 730 के करीब के लोज बनते हुए देखे, लेकिन हफ्ते का एंड आते आते हमने 756 की क्लोजिंग देखी है और जो बड़ा सा दायरा हमें काफ़ी समय से देखने मिला है वो 735 से 760 का है और इसी दायरे में प्राइजेस ट्रेड कर रही हैं। आने वाले आ, कुछ दिनों में ऐसा लगता है कि एक करेक्शन हमें देखने मिलेगी, 750 के नीचे तक प्राइजेस जा सकती हैं, लेकिन इस बार इस करेक्शन का फ़ायदा लिया जा सकता है बाइंग करने के लिए और अपसाइड में 760 से सात सौ बासठ का इमीडिएट टारगेट तो हो ही सकता है, लेकिन अगर उसके ऊपर भी price निकलती हैं तो सात सौ तिहत्तर तक के लेवल हमें शॉर्ट टर्म में देखने मिलेंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो बाय ऑन डिप की रणनीति अपनाई जा सकती है, लेकिन एक करेक्शन की पॉसिबिलिटी आने वाले दो या तीन सेशन में बनती है। वहीं पर जिंक में भी हमने देखा कि 301, 302 के जो ऊंचाइयां बनी थी उसके बाद 295, 294 के लोज बने। क्लोजिंग जो है वो कहीं ना कहीं इन बिटवीन यानी 299 के करीब की क्लोजिंग है। आने वाले कुछ सेशंस में कॉपर की तरह यहाँ पर भी दो से तीन रुपये की गिरावट देखने मिलेगी। तो शॉर्ट टर्म ट्रेडर इमीडिएट तौर पे सेल करके चल सकते हैं, लेकिन जो थोड़ा सा लंबी अवधि या मीडियम टर्म के लिए देख रहे हैं वो 295 के जितना करीब हो सके अगर बाइंग करते हैं तो वहाँ से दोबारा 302 और एक्सट्रीम केस में 306 तक जिंक प्राइसेस जाने की उम्मीद है। आ, वहीं पर लेड में फ़िलहाल नीचे की तरफ रुझान है। हमने एक सौ छियानवे से गिरते हुए देखा है प्राइसेस को एक सौ चौरासी की तरफ। एक सौ का एक इमीडिएट तौर पे रेजिस्टेंस बना रहेगा, जब तक ये नहीं ब्रीच होता तब तक 180 तक के लेवल देखने मिलेंगे। इस वजह से लेड को फ़िलहाल बाइंग के लिए अवॉइड करें या फिर शॉर्टिंग भी ऊपरी स्तरों पे किया जा सकता है। निकल में हमने दोबारा तेज़ी लौटते हुए देखी है। 1820 का जो लक्ष्य था वो हासिल होने के बाद हमने बात की थी कि एक बड़ी करेक्शन देखने मिलेगी, जहां पर 1700 के नीचे के स्तर भी देखने मिल सकते हैं। वही हमने देखा, 1670 के करीब के लोज देखे गए। पोजिशनल बेसिस पे 1600 का जो एक स्तर है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जब तक ये ब्रीच नहीं होता तब तक पोजिशनल बेसिस पे तेज़ी बनी रहेगी। इमीडिएट तौर पे सोलह सौ पचपन रुपये के आसपास इंपॉर्टेंट सपोर्ट बना हुआ है। डिप बाइंग एडवाइजेबल है। आने वाले हफ्ते में इमीडिएट तौर पे सोलह सौ पचानवे से सत्रह सौ के सपोर्ट हैं और बहुत ही शॉर्ट टर्म बेसिस सत्रह सौ पैंसठ तक का एक लक्ष्य लिया जा सकता है निकल के शॉर्ट टर्म व्यू के हिसाब से। वहीं एल्यूमिनियम में हमने काफ़ी बड़ा मूव आते हुए देखा, जहां पर 250 के ऊपर के स्तर देखे गए थे, उसके बाद 240 तक के लोज भी देखे गए, वहां से रिकवर होके 248 के करीब की क्लोजिंग दी है। ऐसा लगता है कि शॉर्ट टर्म बेसिस दोबारा एल्यूमिनियम 250 से दो सौ इक्यावन की तरफ जा रहा है, तो एक बाइंग की रणनीति अपनाई जा सकती है। लेकिन ये ज़रूर होगा कि 250 से इक्यावन के ऊपर ज़्यादा अगर प्राइसेस नहीं सस्टेन होती तो वहाँ से दोबारा एक गिरावट देखने मिल सकती है। हालांकि शॉर्ट टर्म बेसिस यानी नेक्स्ट एक हफ्ते की बात करें तो हमें दो सौ इक्यावन तक के लक्ष्य हासिल होते हुए दिख सकते हैं। वहीं एनर्जी कॉम्प्लेक्स में भी काफ़ी हलचल रही। कच्चा तेल लगभग इन लाइन ट्रेड कर रहा है, जो हमारी काफ़ी हफ्तों से बात हो रही है कि पोजिशनल रुख जो है वो तेज़ी की तरफ है। सात हज़ार से सात हज़ार एक सौ का एक लक्ष्य मैंने डिस्कस किया था लगभग एक महीने पहले, जब दाम लगभग छः हज़ार एक सौ से दो सौ के करीब थे, तो वो लक्ष्य अभी हासिल होने की कगार पर है। छः हज़ार नौ सौ के ऊपर की क्लोजिंग आई है और छः हज़ार पाँच सौ के करीब काफ़ी अच्छा एक बेस बना के प्राइजेस चलना शुरू हुई हैं। तो सात हज़ार एक सौ का लक्ष्य तो हो सकता है कि नेक्स्ट तीन या चार सेशन में हासिल हो जाए, पॉसिबल है। उसके बाद हमें एक करेक्शन भी देखने मिले और ये करेक्शन दोबारा प्राइजेस को छः हज़ार पाँच सौ तक लेके आए। लेकिन ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि अब भी जो पोजिशनल रुख है वो ऊपर की तरफ रहेगा और जो नेक्स्ट लेवल मैं देना चाहूँगा वो लगभग सौ डॉलर का ब्रेंट crude में या अट्ठानवे डॉलर का डब्ल्यू टी I crude में देना चाहूँगा पोजिशनल बेसिस पे, यानी अगर आप नेक्स्ट तीन से चार हफ्तों की बात करें। और जो एम सी एक्स पर टारगेट होगा वो सात हज़ार चार सौ का लेके चला जा सकता है। तो मैं एक अपने जो ओरिजिनल टारगेट है सात हज़ार एक सौ को उसे और अपग्रेड कर रहा हूँ पोजिशनल बेसिस पे। हालांकि इमीडिएट तौर पे सात हज़ार एक सौ हासिल होने के बाद एक करेक्शन का रुख देखने मिल सकता है। वहीं नेचुरल गैस में काफ़ी लोग इंटरेस्टेड होंगे कि यहाँ क्या चल रहा है। तो हमने पिछले हफ्ते डिस्कस किया था कि रूस जो है, रशिया नेचुरल गैस का यूरोप को सबसे बड़ा सप्लायर है, 30 से 40 परसेंट जो गैस है वो वहीं से आती है यूरोप को। तो अगर वॉर जैसी सिचुएशन हो जाती है जो फ़िलहाल है और रशिया और यूक्रेन के बीच टेंशन और बढ़ती है तो नेचुरल गैस में तेज़ी देखने मिलेगी। टेक्निकली हमने जो लक्ष्य डिस्कस किए थे वो 375 और तीन सौ बयानवे के डिस्कस किए थे, दोनों ही लक्ष्य हासिल हो चुके हैं। इनफैक्ट 410 के ऊपर के स्तर भी हमने देखे, हालांकि जो हफ्ते का क्लोज़ है नेचुरल गैस में 350 का दिया है। तो टेक्निकली जब हम पिछले हफ्ते डिस्कस कर रहे थे ये ज़रूर कहा था कि हालांकि फ़िलहाल जो माहौल है वो तेज़ी का है, लेकिन टेक्निकल पिक्चर मंदी की है ओवरऑल, यानी 470 से दो सौ पैंसठ का जो एक रुख देखा था हमने एक से डेढ़ महीना पहले, उसकी ये शॉर्ट कवरिंग मूव दिखाई दे रही है, जिसका जो ट्रिगर है ऑब्वियसली जो रिसेंट स्ट्रेस है, जियोपॉलिटिकल स्ट्रेस है, उस वजह से आता हुआ दिखता है। लेकिन अगर ये वॉर नहीं होता या एक ऑक्यूपेशन नहीं होता रशिया की तरफ से और बातचीत से ही हल होना शुरू हो जाता है, तो हम देखेंगे कि नेचुरल गैस प्राइसेस सस्टेन करना मुश्किल होगा नेचुरल गैस के लिए और ऊपरी स्तरों से हम बिकवाली देखेंगे, जैसे हमने इस हफ्ते देखी 410 से 350 की एक बड़ा फॉल देखने मिला। आने वाले हफ्ते में मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि सोमवार को एक गैप अप ओपनिंग ज़रूर हो सकती है, क्योंकि हमने लगभग साठ रुपये का फॉल आते हुए देखा, जो परसेंटेज टर्म्स में लगभग पंद्रह परसेंट का एक फॉल है दो या तीन सेशंस में। तो एक शॉर्ट कवरिंग मूव डेफिनेटली देखने मिलेगा। 380 से 390 तक भी प्राइसेस जा सकती हैं। तो शुरुआती दौर में अगले हफ्ते की हम एक बाइंग की रणनीति अपना सकते हैं, लेकिन जो थोड़ा लंबा नज़रिया रखते हैं दो से तीन हफ्तों का, अगर वो इस उछाल का फ़ायदा उठाएं दोबारा सेल करने में, तो एक फ़ायदे का सौदा हो सकता है और हम 330 तक के स्तर आने वाले दो से तीन हफ्तों में देख सकते हैं। तो just to summarise, natural gas में इमीडिएट तौर पे तेज़ी हो सकती है 380 से 390 के लिए, लेकिन तीन सौ नब्बे के करीब अगर बिकवाली की जाए 410 के ऊपर का स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लेकर, तो हो सकता है कि हम 320 तक के स्तर आने वाले दो से तीन हफ्तों में देख पाएँ। तो ये था एक जायज़ा कि जो agri नॉन agri कमोडिटीज़ है उसमें आने वाले कुछ दिनों में और दो से तीन हफ्तों में क्या रुख देखने मिलेगा। धन्यवाद।